दोस्तों, अगर आप लोग भी अपनी जॉब के लिए एक CV बनाना चाहते हैं, जिसे हम लोग resume भी कहते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल प्रोफेशनल अपने mobile se बिल्कुल फ्री में CV बना के दिखाने वाला हूँ। बिल्कुल आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, एक एक करके बिल्कुल फ्री में आपका CV तैयार हो जाएगा। आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि मैं कितना प्रोफेशनल आपको CV बना के देने वाला हूँ। ये बिल्कुल लेटेस्ट ट्रिक है, तो आप लोग मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। पहले आप लोगों को प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर सर्च करना है एक ऐप को, जिसकी हेल्प से हम लोग CV बनाएंगे। उस ऐप का नाम है इंटेलिजेंट CV। देखिए यहाँ पर स्पेलिंग देख लीजिए, इंटेलिजेंट CV ऊपर मैं दिखा रहा हूँ, ये लिखी हुई है। आपको कुछ इस तरह का लोगो दिख जाएगा, लोगो देख लीजिए ऐप का, ये है लोगो। आपको ये ऐप को इंस्टॉल करना है। टेन मिलियन प्लस इसके डाउनलोड्स हैं और रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है। अब इसे आपको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। जब तक ये डाउनलोड हो रहा है मैं वीडियो को फास्ट कर देता हूँ। तो गाइस देखिए ये हमारा ऐप डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ पर ओपन करने के बाद गाइस मैं आपको पहले ही बता दूं, ये ऐप एड्स बहुत ज़्यादा शो करता है, तो आप एक बार अपना मोबाइल डेटा ऑफ कर लीजिए, फिर उसके बाद इस ऐप को चलाइए ताकि ज़्यादा ऐड ना आए, आपको ज़्यादा डिस्टर्बेंस ना हो इस ऐप को यूज़ करते टाइम। तो मैं यहाँ पर मोबाइल डेटा ऑफ कर देता हूँ। फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर नीचे दो बटन दिखेंगे, डाउनलोड, क्रिएट। तो हमें क्रिएट करना है CV, तो आप क्रिएट पर क्लिक कीजिए। क्रिएट पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने ये कुछ इस तरह के ब्लॉक्स आ गए हैं। आपको सब, सभी ब्लॉक्स में डिटेल्स फिल करनी होंगी वन बाय वन। तो मैं आपको एक एक करके सब में दिखाता हूँ क्या फिल करना है और कैसे फिल करना है। तो यहाँ पर पहले आपको पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करना है ऊपर। यहाँ पर आप लोग को अपना नेम डालना है, मैं जैसे कोई भी नेम डाल देता हूँ। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर एड्रेस डालना है। फिर उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी और आप लोग मोबाइल नंबर को इंक्लूड करना चाहते हैं अपने CV में तो वो डालनी है। मैं आपको बिल्कुल सैंपल के लिए आपको सिर्फ CV बनाना सिखाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं डिटेल्स ऐसे ही सैंपल के लिए कुछ भी डाल देता हूँ। आप लोग अपनी क्लियर बिल्कुल डिटेल्स डालिए। यहाँ पर मैं एक एक करके सभी आपको बताता जा रहा हूँ। अब आप लोग को यहाँ पर अपनी पर फोटो, प्रोफाइल फोटो, अगर आप लोग अपनी CV में एक फोटो भी लगाना चाहते हैं अपना, तो यहाँ पर चेंज पर आप लोगों को क्लिक करना है और इसे अलाउ कर देना परमिशन। फिर आपको ये अपनी गैलरी पर ले जाएगा। गैलरी से आप लोग अपनी एक फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर लीजिए। मेरी गैलरी में यहाँ पर जो भी एक फ़ोटो रखी हुई है, मैं कोई भी एक यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो गाइस मेरी गैलरी में ये फ़ोटो पड़ी हुई थी तो मैंने यहाँ पर इसे डाल दिया। आपको अपनी फ़ोटो अपलोड कर देनी है यहाँ पर। फिर आप लोग यहाँ पर ऐड का एक सेक्शन है, उस पर क्लिक कीजिए। ऐड के सेक्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। डेट ऑफ बर्थ, नेशनैलिटी, इनमें आपको देखिए डेट ऑफ बर्थ इनेबल कर देनी है और अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देनी है। ये मैंने डाल दी। अब आप लोग को ऐड के बटन पर अगेन क्लिक करना है और यहाँ पर नेशनैलिटी, मैरिटल स्टेटस, इन दोनों को भी टिक कर देना है और दोनों को फिल कर देना। नेशनैलिटी में आपको लिखना है इंडियन, क्योंकि आप इंडियन हो तो इंडियन लिख दीजिए। फिर ऐड पर क्लिक करना है नीचे और मैरिटल स्टेटस को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है और मैरिटल स्टेटस अपना लिख दीजिए।
फिर उसके बाद आप लोग को यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए वेबसाइट, Facebook, अगर आप लोग अपने Facebook, Twitter, लिंक्डइन वगैरह को यहाँ पर इंक्लूड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर जेंडर को इंक्लूड कर दीजिए और अपना जेंडर डाल दीजिए। इतनी डिटेल्स इनफ है यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए। इतनी डिटेल्स मैंने फिल कर दी है, आपको इतनी सारी ये कॉलम्स बना लेने हैं। फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर नीचे बटन मिल जाएगा ग्रीन कलर का सेव का, उस पर आपको लोगों को क्लिक करना है। सेव पर क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को सेकंड नंबर के ऑप्शन को फिल करना होगा एजुकेशन। यहाँ पर सारी एजुकेशन का स्टेटस हम लोग फिल करेंगे। ऐड के बटन पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पर कोर्स स्लैश डिग्री, तो आप यहाँ पर टेंथ, ट्वेल्थ और अपनी ग्रेजुएशन का इन्हें इंक्लूड कर सकते हैं। तो पहले क्लास टेंथ लिख देते हैं, जिस स्कूल से की है वो आप लिख दीजिए यहाँ पर उस स्कूल का नेम। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर कितने ग्रेड आपके आए थे वो लिख दीजिए, ग्रेड या फिर परसेंटेज, और किस ईयर में आपने ये की थी वो आप लिख दीजिए। और फिर मैंने सैंपल के लिए कोई भी डिटेल्स लिख दी है, आपको अपनी रियल डिटेल्स लिख देनी है। फिर आपको ऐड के बटन पर क्लिक करना है नीचे, तो एक और कॉलम बन जाएगा। देखिए ऊपर तो हमने कॉलम बना ही लिया था टेंथ का, अब इलेवेंथ का नीचे एक और कॉलम बन गया है। यहाँ पर आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स डाल देनी है, कॉलेज डाल देना है, कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने ये किया है ग्रेजुएशन, ग्रेड डाल देना आपको क्या ग्रेड इसमें मिला था, और फिर आप लोग को ईयर डालना है कौन से ईयर में आपने ये किया था। और फिर आप लोग अगर ग्रेजुएट है तो यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक कीजिए, अपनी ग्रेजुएशन का जो भी आपने जो सब्जेक्ट लिया हो, डिग्री, कोर्स, और यहाँ पर किस यूनिवर्सिटी से किया है वो आपको लिखना होगा, और साथ ही साथ यहाँ पर ग्रेड भी डालना है। तो यहाँ पर मैंने जैसे सैंपल के लिए कोई भी यहाँ पर ग्रेजुएशन डाल दिया। अगर आप लोग पोस्ट ग्रेजुएट है तो आप लोग एक और कॉलम बनाइए, अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन और डाल दीजिए। फिर उसके बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। सारा एजुकेशन स्टेटस यहाँ पर आपका कंप्लीट हो चुका है। फिर आते हैं थर्ड ऑप्शन पर। देखिए आप लोग जैसे सेव पर क्लिक करेंगे आपको थर्ड ऑप्शन फिल करना होगा जो कि है एक्सपीरियंस। अगर आप लोग यहाँ पर एक्सपीरियंसड नहीं है तो आप लोग को यहाँ पर कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग कोई भी आपके पास एक्सपीरियंस है, पहले कहीं पर जॉब किया है आपने, तो यहाँ वहाँ पर आपको कंपनी का नेम, जॉब टाइटल, जिस पोस्टिंग पर आप काम कर रहे थे पहले, वो कब से कब तक आपने काम किया और डिटेल्स उसकी, ये सब फिल कर दीजिएगा। अगर आप लोग बिल्कुल एक्सपीरियंसड नहीं है तो इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए और बैक आ जाइए। मैं ऐसे ऐसे ही छोड़ देता हूँ। फिर आपको स्किल्स के बटन पर क्लिक करना है, ये काफ़ी मायने रखता है CV के लिए। स्किल्स पर क्लिक किया, अब आप लोगों को स्किल्स क्या ऐड करनी है। यहाँ पर आप लोग को स्किल्स का यहाँ पर सैंपल मिल जाता है। अगर आप लोग यहाँ पर राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर एग्जाम्पल का ऑप्शन है। देखिए आपको कुछ एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर स्किल्स मिल जाते हैं जो आप यूज कर सकते हैं अपने CV में। देखिए यहाँ पर sales, team building, problem solving, decision making ये लिखी हुई है। आप ऐड के बटन पर क्लिक करके बैक आके यहाँ पर एक एक करके सारे लिख दीजिए। मैं एक एक करके कुछ भी यहाँ पर जो स्किल्स आपके अंदर है वो आप यहाँ पर लिखिए।
देखिए यहाँ पर मैंने पांच स्किल्स अपने हिसाब से कोई भी जोड़ दिया, आपको भी यहाँ पर एग्जांपल्स पर देख लीजिए, नहीं तो आपके अंदर जो भी स्किल्स है वो आप लोगों को यहाँ पर इंक्लूड कर देनी है एक एक करके। और फिर आप लोगों को सेव के बटन पर ग्रीन कलर का जो है उस पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आता है ऑप्शन नीचे ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव पर आपको क्लिक करना है। ऑब्जेक्टिव पर आप लोगों को समझ में ना आए क्या लिखना है तो आप लोग यहाँ पर एग्जाम्पल का हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसके ऑब्जेक्टिव बगल में एग्जाम्पल का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर काफी सारे लिखे हुए हैं। देखिए एग्जाम्पल्स, आप लोग किसी को भी यूज करते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज कर लीजिए। जैसे मुझे ये अच्छा लगा, मैंने उस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर वो लिख चुका है। अब आपको सेव पर क्लिक कर देना है इसको। काफ़ी सिंपल हो जाता है इस ऐप को यूज़ करना, क्योंकि ये आपको एग्जाम्पल्स प्रोवाइड कर देता है, इसलिए मैं इसे रिकमेंड करता हूँ आपके लिए। अब आप लोगों को रेफरेंस ये लिखा हुआ है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अगर आपको इस जॉब के लिए किसी ने रेफर किया है, मतलब किसी ने आपको बताया है इस जॉब के बारे में, तो आपको रेफरेंस में यहाँ पर रेफरी नेम, जॉब टाइटल ये सब डालना है, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर उसका डाल देना है। और अगर आपको कोई जॉब के लिए रेफर नहीं कर रहा है, आप खुद यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैक आ जाइए इससे। और अब आप लोगों को यहाँ पर सबसे नीचे प्रोजेक्ट्स, अगर आप लोग एक इंजीनियर है या फिर आप लोग एक प्रोग्रामर है, तो आप लोगों को यहाँ पर प्रोजेक्ट्स पर अपने प्रोजेक्ट वगैरह इंक्लूड आप लोग कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके जो भी आपने पहले प्रोजेक्ट बनाए हो उस सबको यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं। तो मोस्ट ऑफ द पीपल्स के लिए यहाँ पर ये यूजफुल नहीं है। और नीचे देख कवर लेटर, आप लोग यहाँ पर कवर लेटर ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, नहीं तो यहाँ पर ऐड मोर सेक्शन का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। ऐड मोर सेक्शन पर आप लोग इंटरेस्ट को ऐड कर सकते हैं, आपके इंटरेस्ट क्या है, देखिए यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम्पल भी मिल जाते हैं। यहाँ पर मैंने इंटरेस्ट कुछ भी लिख दिए हैं एग्जाम्पल में, आपको जो भी इंटरेस्ट हो वहाँ पर आप लोग अपने इंटरेस्ट्स में इंक्लूड कर सकते हैं और आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। फिर आप लोगों को यहाँ पर अगेन नीचे आना है और यहाँ पर आप लोग को ऐड मोर सेक्शन का ऑप्शन मिल रहा है, उस पर क्लिक करना है एक और बार। और यहाँ पर जो भी आप लोगों को देखिए एक्टिविटी, पब्लिकेशन, लैंग्वेज जो जो आप बोल लेते हो वो सब इंक्लूड करना है एक एक करके। तो यहाँ पर मैं जैसे इंक्लूड कर देता हूँ। अगर आपके कोई अचीवमेंट्स और अवार्ड्स हैं तो आप इसे इनेबल करके अचीवमेंट्स को भी यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं अपने। मैं यहाँ पर लैंग्वेज को कर देता हूँ, जो भी आपको लैंग्वेजेस आती हैं वो आप यहाँ पर लिख दीजिए। यहाँ पर मैंने कुछ लैंग्वेजेस इंक्लूड कर दी और फिर उसके बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। इतनी लैंग्वेजेस इंक्लूड कर दी आपने। अगर आप लोग को ऐड मोर सेक्शन पर और भी चीज़ें दिखती है जो आप इंक्लूड कर सकते हैं आपके लिए हैं यहाँ पर, तो आप इन्हें इनेबल कर सकते हैं, नहीं तो आपका CV यहाँ पर इतने में ही परफेक्ट बन चुका है। अब आप लोगों को इसे सेव कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोगों को सिंपली यहाँ पर व्यू CV नीचे दिख रहा है उस पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर देखिए CV के काफ़ी सारे फॉर्मेट आते हैं, मतलब इस टेम्पलेट्स। इन टेम्पलेट्स में से देखिए कौन सा आपको अच्छा लग रहा है। यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आपने अपने CV में अपना फ़ोटो लगाया हुआ है तो आप फ़ोटो वाला कोई चूज़ करें जिसमें फ़ोटो लगा हुआ हो। यहाँ पर काफ़ी सारे हैं तो मैं एक चूज़ कर लेता हूँ जो मुझे बेटर लगे। जैसे मुझे ये वाला बेटर लग रहा है, आपको जो अच्छा लगे आप उस पर जस्ट क्लिक कर दीजिए और आपका CV ये क्रिएट करने लगेगा। जैसे ही आपका CV क्रिएट होगा, देखिए ये मेरा CV क्रिएट हो चुका है। मैंने सैंपल के लिए CV बनाया हुआ है, आप कोई भी टेम्पलेट चूज कर लीजिएगा। ऊपर कलर का भी ऑप्शन है, कोई भी कलर आप चूज कर सकते हैं। मुझे यही सही लग रहा है। अब आपको यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना है। अब आप लोग के यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स पे डाउनलोड तो हो चुका है, लेकिन अगर आप लोग अपने mobile में से सेव करना है तो मैं आपको बेस्ट तरीका बता देता हूँ। आप लोग सिंपली शेयर के बटन पर क्लिक कीजिए और आपके घर में कोई दूसरा mobile हो वहां पर आप व्हाट्सएप के थ्रू इसे शेयर कर दीजिए, तो उस mobile में ये CV आ जाएगा डॉक्यूमेंट पीडीएफ फॉर्मेट पे। आपको सिंपली शेयर पर क्लिक करना है और यहाँ पर व्हाट्सएप सेलेक्ट करके व्हाट्सएप पे अपने घर के दूसरे mobile में शेयर कर देना है, तो आपका यहाँ पर CV दूसरे mobile में सेव हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो गाइस कुछ इस तरह से आप लोग अपने mobile में CV बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।